एक लाख के आसपास में प्रीडेटर हमारा राजा हुआ करता था, जिसके अंदर i five thirteen five hundred H X forty fifty मिलता था। फिर थोड़ा सा मामला चेंज हुआ, फिर फोर्टी सिक्सटी वाले लैपटॉप आने शुरू हो गए और फोर्टी सिक्सटी वन लाख के आसपास में lenovo loq बहुत टाइम से सेट बैठा था थर्टीन सिक्स ट्वेंटी एच के साथ फोर्टी सिक्सटी वाला, जिसका हमने सबसे पहले रिव्यू भी करा था। उसके बाद इनका एक और नया मॉडल आया thirteen six fifty H X के साथ forty sixty and thirteen six fifty H X अच्छा खासा परफॉर्मिंग लैपटॉप है। लेकिन लॉक के आसपास जो कॉन्ट्रोवर्सी चल रही है तो लोगों को बहुत माइंड में आ रहा है कि यार ले ना ले, माइंड में आ जाता है यार, पीस ऑफ माइंड तो हर किसी को चाहिए। तो एसुस ने मारी अपनी एंट्री, कह रहे भैया हम भी लैपटॉप घुसा देंगे। तो जिनको लॉक के साथ ट्रस्ट इश्यूज हो रहे हैं, सारी नेगेटिविटी सुनते हो मार्केट में, उनके लिए एक लैपटॉप आ चुका है जिसके अंदर i seven thirteen six twenty H, R T X forty sixty, बाकी सारा कुछ आपको मिलेगा at the price point of one lakh five thousand rupees. But ऐसा नहीं है कि ये भी सारी अच्छाइयों के साथ आता है, थोड़ी बहुत कमियां इसके अंदर भी है। एंड डब्बा वब्बा नहीं खोल रहे, इसके डब्बे के अंदर हमारे को टू फोर्टी what का पावर अडाप्टर मिल जाता है। और लैपटॉप में यहाँ पे कोई भी लुक वाइज चेंज नहीं है, जो लास्ट ईयर वाला टफ था हमारा सेम लुक्स इन्होंने फॉलो करी है। अभी थोड़े दिन पहले ए फिफ्टीन भी रिव्यू करा था जिसके अंदर ए एम डी प्रोसेसर होता है, ए सीरीज वाले A M D, F series वाले इंटेल। अगर नहीं पता तो बता दिया मैंने। <laughs> तो वो लैपटॉप भी सेम था, ये भी सेम है। यहाँ पे हमारे को वही टॉप लिड मिल जाएगी मेटल की, एंड यहाँ पे हमारे को डिजाइन मिल जाता है, टफ का लोगो मिल जाता है सेंटर में। एक हाथ से आराम से लिड आप ओपन कर सकते हो, मैक्सिमम कुछ इतनी लिड इसके पीछे चली जाती है। Keyboard फ्लेक्स हमारे को यहाँ पे सच नहीं मिलता और टॉप लिड फ्लेक्स भी यहाँ पे बहुत कम मिलता है। अंदर से पॉलीकार्बोनेट बिल्ड है, बॉटम से भी पॉलीकार्बोनेट बिल्ड है, एंड ओवरऑल बिल्ड के मामले में टफ सीरीज है तो टफ बिल्ड हमारे को मिलती है। और हाँ, इस लैपटॉप का वेट वो एक अच्छी चीज है, टू पॉइंट टू केजीज के आसपास है। गेमिंग लैपटॉप की तरह two point four, two point five नहीं है, दो तीन सौ ग्राम ही कम है, बट स्टिल कम है तो कम है। एंड अगर चार्जर भी इंक्लूड कर दोगे तो two point eight, two point nine approx इसका वेट हो जाता है, तो भारी तो रहेगा अगर बैग वैग में लेके इधर उधर जाओगे तो। <laughs> और अगर आप अपने लिए एक लैपटॉप ढूंढ रहे हो और अगर आप Dehradun या Uttarakhand से हो तो ये पार्ट आपके लिए, बाकी आप लोग आराम से टाइम टाइम देखो आगे चले जाओ। अगर आपको अपने लिए लैपटॉप लेना है तो आप लैपटॉप स्टोर विजिट कर सकते हो, जो आपको कैपरी ट्रेड सेंटर के अंदर मिल जाएगा, जिनके पास सारी वैरायटी के लैपटॉप्स है, गेमिंग वाले, थिन एंड लाइट वाले, कन्वर्टेबल वाले, एंड सारे पेमेंट मोड्स भी है वहां पे, कैश, क्रेडिट, किडनी। <laughs> तो सारी इंफॉर्मेशन डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, एड्रेस, कॉन्टैक्ट नंबर सब कुछ। जाने से पहले कॉल व्हाट्सएप कर लेना। एंड अगर इस लैपटॉप की बात करते हैं, ये आता है Intel Core i seven thirteen six twenty H processor के साथ, टेन कोर सिक्सटीन थ्रेड्स वाला प्रोसेसर है। एंड जिनको कंफ्यूजन है ना थर्टीन सेवन हंड्रेड एच और थर्टीन सिक्स ट्वेंटी एच में, तो यहाँ पे हमारे को कोर और थ्रेड में डिफरेंस मिलता है। थर्टीन सेवन हंड्रेड एच के अंदर फोर्टीन कोर ट्वेंटी थ्रेड मिलते हैं, लेकिन दोनों प्रोसेसर में पी कोर सेम है, ई कोर्स में डिफरेंस है, तो एफिशिएंसी थोड़ी सी बेटर है थर्टीन सेवन हंड्रेड एच की, लाइक Battery सेविंग आपकी थोड़ी ज्यादा हो जाएगी, ई कोर्स में थोड़े टास्क असाइन हो गए, थोड़े बेटर वो कर पाएगा। ओवरऑल परफॉर्मेंस में ऐसा कोई डिफरेंस नहीं मिलता। एंड ट्वेल्व सेवन हंड्रेड एच का थोड़ा सा अपग्रेड आप मान सकते हो thirteen six twenty H. Last year भी टफ हमने करा था ना twelve seven hundred H forty sixty वाला। और जितने आई सेवन हैं, अगर आपको कंफ्यूजन है लास्ट ईयर और करंट ईयर के, उसका ग्राफ आप देख सकते हो कि भाई किसमें कितना डिफरेंस है, कितना कितना परसेंटेज का सिंगल कोर और मल्टी कोर में। और GeForce RTX forty sixty eight GB VRAM वाला ग्राफिक्स कार्ड मिलता है, वन फोर्टी what TGB के साथ सिक्सटीन जीबी रैम मिल जाएगी सिंगल चैनल में, D D R five forty eight hundred megahertz clock speed वाली। अच्छी चीज है भाई, सिंगल चैनल में रैम है। D D R five single channel में भी अच्छा काम करती है और एक स्लॉट खाली है तो अपग्रेड में भी कोई टेंशन नहीं है। मैक्सिमम थर्टी टू जीबी तक आप इसको अपग्रेड कर सकते हो, दो स्लॉट मिलते हैं इसके अंदर। साथ में फाइव वन टू जीबी की जेन फोर एसएसडी मिल जाएगी, जिसकी रीड एंड राइट स्पीड आप देख सकते हो five thousand and four thousand Mbps के आसपास, जो कि सही है। एंड यहाँ पे हमारे को दो एसएसडी के स्लॉट मिलते हैं, पर स्लॉट टू टीबी आराम से हो जाना चाहिए, तो चार टीबी तक स्टोरेज अपग्रेड कर पाओगे आप। और कनेक्टिविटी में वाईफाई सिक्स एंड ब्लूटूथ वर्जन फाइव पॉइंट टू मिलता है। एमएस ऑफिस नहीं मिलेगा इस लैपटॉप के अंदर।
जो कि लॉक में मिल जाता तो यहाँ पे एक छोटी सी कमी हो जाती है भाई साहब। एंड then performance सबसे पहले बेंचमार्क के नंबर देखो सिनेमैच आर ट्वेंटी थ्री के स्कोर ये रहे आपके सामने। जैसे थर्टीन सिक्स ट्वेंटी एच से होते हैं, वैसे स्कोर मिल रहा है। सिनेमैच 2024 ये रहा क्रॉस मार्क का बेंचमार्क ये रहा। गीक बेंच सिक्स के नंबर आप देख सकते हो देन गीक बेंच सिक्स का ओपन सीएल जो जीपीयू के लिए होता है। एंड गीक बेंच का ना मशीन लर्निंग वाला बेंचमार्क भी आ चुका है, जिसका स्कोर थ्री टू एट नाइन है। अब ये डिफरेंट डिफरेंट Laptops में हम करेंगे तो आप कंपेरिजन आराम से कर पाओगे कि मशीन लर्निंग की परफॉर्मेंस कैसी है। हायर is better obviously तो उसके बाद पीसी मार्क टेन भाई seventy two hundred then three D mark times पाई इसके नंबर्स भी बढ़िया निकाल के दे रहा है। एंड जीपीयू के और सीपीयू के स्कोर जैसे होने चाहिए वैसे ही है। वीआर मार्क का बेंचमार्क ये रहा फिफ्टीन थाउज़ेंड के आसपास। एंड लास्टली हमारा जीपीयू के लिए ब्लेंडर बेंचमार्क थर्टी फोर हंड्रेड के आसपास स्कोर निकाल के दे गया लैपटॉप। एंड उसके बाद हम एक्सट्रीम टेस्टिंग कंडीशन में लेके जाते हैं। प्राइम 95 हमने इसके अंदर चलाया अप्रॉक्सीमेटली एक घंटे तक 100% लोड पे अपना सीपीयू रखते हैं। और उसके स्टैट्स आप देख सकते हो सीपीयू का जो टेम्परेचर है वो 96 डिग्री तक मैक्सिमम चला गया था। एंड जो एवरेज भी हमारा 95 तक ही रहा था। तो सीपीयू अच्छा खासा गर्म तो हो जाता है इस लैपटॉप के अंदर। उसके अलावा क्लॉक स्पीड्स भी अगर आप देखोगे तो मैक्सिमम 4.6 गीगाहर्ट्ज तक तो गई, लेकिन जो एवरेज निकल के आया वो 3.1 गीगाहर्ट्ज का निकल गया है, जो कि सही है। एंड अगर वॉटेज भी आप देखोगे ना तो पीक 110 वॉट तक सीपीयू पुश मार गया था और एवरेज भी 78 वॉट के आसपास निकल गया। एंड इतनी वॉटेज पुश अगर आप देखो तो 95 96 डिग्रीज भाई इतना तो बनता है भाई, पावर भी तो इतनी है ना। उसके बाद फरमार्क हमने टेस्ट किया जो जीपीयू को स्ट्रेस करता है, 4K में चलाता है स्ट्रेस टेस्ट हम अभी एक घंटे के लिए। एंड इसके अंदर भी आप देख सकते हो जीपीयू 140 वॉट तक पीक गया था एंड 118 तक आ गया था। जैसा हमारा 4060 होता ही है तो लैपटॉप अपने हिसाब से परफॉर्म काफी सही कर रहा है, जैसा उसका मतलब थर्मल्स मेंटेन होनी चाहिए, जैसे नंबर्स वो पुश करने चाहिए। एंड अगर रियल लाइफ परफॉर्मेंस की बात करते हैं, 4K video editing आपको करनी है इस लैपटॉप पे, आराम से कर सकते हो किसी भी लेवल की, क्योंकि सीपीयू अच्छा है। एंड एक्सपोर्टिंग के टाइम कम हो जाए तो जीपीयू भी अच्छा मिलता है। कोडिंग करनी है, म्यूजिक प्रोडक्शन वाले टास्क करने हैं या डे टू डे टास्क करने हैं, वो ये लैपटॉप भी आराम से हैंडल कर जाएगा। Three D modelling, rendering, After Effects, ये सारे टास्क करने हैं, उसके मामले में भी इसका जीपीयू अच्छा है, 4060 मिलता है। गेम डेवलपमेंट वगैरह आपको करनी है, वहां पे भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। एआई और मशीन लर्निंग वाले टास्क में भी ये लैपटॉप मतलब कहीं पे दिक्कत नहीं करेगा। एंड एक चीज मैं आपको बता दूं, प्रोडक्टिव टास्क जो है बहुत सब्जेक्टिव होते हैं। कोई बंदा भाई 4090 से भी खुश नहीं है, कोई अपना 1650 भी आज की डेट में चला के खुश है। डिपेंड करता है आप कैसे प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हो, चाहे वो थ्री वाला है, चाहे वो गेम डेवलपमेंट है, कैसे टेक्सचर है, कैसी प्रोजेक्ट फाइल है, कैसा आपका सिस्टम हैंडल कर पाता है। It is all very subjective. और भाई टफ गेम Game test नहीं करेंगे, Game test में नजर मारो फिर आगे बात करते हैं। और यहाँ पे सबसे पहले हम टेस्ट करें वैलोरेंट, हाई सेटिंग्स है, 1080p वाला पैनल है हमारा। और भाई जैसा इसके अंदर प्रोसेसर है बढ़िया आराम से 350 400 एफपीएस मिल रहे हैं। एंड टेम्परेचर्स हायर साइड है, जैसे कि हमारा टफ है 60 70 वॉट तक पावर ड्रॉ कर रहा है, उसके बाद जाके हमारा 90 95 डिग्री तक टेम्परेचर जा रहे हैं सीपीयू के। उसके बाद CS2 हमने टेस्ट किया 1080p very high settings पे, इसके अंदर भी बढ़िया हमारे को 180 200 एवरेज एफपीएस हमारे को मिल रहे थे। और जो टेम्परेचर है ना वो 95 डिग्री तक I think locked है, 95 96 जाते हैं, फिर उसके बाद ऑटोमेटिकली कम हो जाते हैं। बट एज सच यहाँ पे ना थ्रॉटलिंग नहीं हो रही। क्लॉक स्पीड अगर आप यहाँ पे देखोगे ना ज्यादा फ्लक्चुएट नहीं कर रही। उसके बाद एल्डन रिंग हमने टेस्ट किया और यहाँ पे मैक्सिमम हमने सेटिंग्स रखी है और ये गेम हमारा 60 एफपीएस लॉक्ड है, तो यहाँ पे प्रॉपर 60 एफपीएस मिलेंगे, क्योंकि भाई 1080p है, ऊपर से 40 60 लगा रखा है इसके अंदर, तो मतलब बढ़िया परफॉर्मेंस तो मिलनी थी गेम की। Then RDR two favour quality यानी कि हाईएस्ट, उसके अंदर भी 70 80 90 एफपीएस हमारे को मिल रहा है, बढ़िया परफॉर्मेंस है। और थर्मल्स वही है भाई, 90 अबव डिग्री टेम्परेचर तो जाएंगे। अगर आपको यहाँ पे कम टेम्परेचर चाहिए तो आपको अंडर वोल्टिंग करनी पड़ेगी। यहाँ पे इंटेल एक्सटीयू वाला टूल डाल के आप कर सकते हो, जिसपे आप वॉटेज पे या क्लॉक स्पीड पे लॉक लगा सकते हो। उसके बाद साइबरपंक 1080p ultra and इसके अंदर भी तगड़े एफपीएस आ रहे हैं, लेकिन रे ट्रेसिंग ऑफ है। फ्रेम जनरेशन लगाने के बाद तो भाई 140 150 एफपीएस।
एंड उसके बाद हमने रे ट्रेसिंग को भी अल्ट्रा पे कर दिया था, तो हमारे को रॉ परफॉर्मेंस में भी प्लेबल एफपीएस मिल रहे थे बिकॉज जो रेजोल्यूशन है वो 1080p है। जो भी अगर आप कंपेयर करोगे ना दूसरे लैपटॉप से 4060 वाले से, तो ध्यान रखना ये फुल एचडी वाला पैनल है, क्वाड एचडी या डब्ल्यूक्यूएक्सजी पैनल नहीं है। उसके बाद COD Warzone 2.0 extreme settings और डीएलएसएस फ्रेम जनरेशन इसके अंदर हमारे को मिलता है, और यहाँ पे भी भाई तगड़े फ्रेम रेट मिल रहा है लैपटॉप की स्क्रीन पे स्पेसिफिकली। उसके बाद Ghost of Tsushima very high settings and frame generation है इसके अंदर, और भाई इसके अंदर ऑप्टिमाइजेशन बढ़िया हो रखा है। 60 से लेके सीधा 130 फ्रेम रेट हमारे को मिल रहा है फ्रेम जनरेशन लगा के, और फ्रेम जनरेशन लगा के इनपुट लैग आता है, बट वो आपको डेफिनेटली स्टोरी वाले गेम्स में फील नहीं होगा, आप बढ़िया फ्रेम रेट पर अच्छी गेमिंग कर सकते हो, मतलब कैजुअल गेमर्स वो चीज फील नहीं कर पाएंगे। Then Hogwarts Legacy ultra settings, ray tracing भी अल्ट्रा पे है, इसके अंदर भी हमारे को 30 40 रॉ परफॉर्मेंस में एंड 90 अबव हमारे को फ्रेम जनरेशन लगाने पे मिल रहा है। और उसके बाद होराइजन फॉरबिडन वेस्ट एंड इसके अंदर हमारे को ज्यादा एफपीएस में इतना डिफरेंस नहीं मिलता नॉर्मली और फ्रेम जनरेशन लगा के, क्योंकि गेम बहुत ज्यादा डिमांडिंग है एंड अभी इतना ज्यादा ऑप्टिमाइज भी नहीं है, तो इसमें अपडेट्स वगैरह जब आ जाएंगे ना तो उसके बाद फिर ठीक चलेगा। बाकी सारे स्टैट्स आप देख ही रहे होंगे। उसके बाद लास्ट ऑफ अस, ये बहुत ज्यादा जीपीयू डिमांडिंग गेम है, देख सकते हो आप 7.8 जीबी तक ये जीपीयू को कंज्यूम कर रहा है, और वाटेज भी आपने देख ली होगी 4060 है तो 90 वॉट तक यहाँ पे पुश मारता है, ज्यादा ज्यादा 100 वॉट किसी किसी केस में। उसके अलावा परफॉर्मेंस जो है वो हमारे को वैसी मिल रही है जैसे मिलनी चाहिए। Then hell blade 2 हम यहाँ पे टेस्ट कर रहे हैं हाई सेटिंग्स पे, और हाई सेटिंग्स पे भी ना रॉ परफॉर्मेंस में भाई 40 एफपीएस निकाल के देगा लैपटॉप, और रेजोल्यूशन भी 1080p है, लेकिन फ्रेम जनरेशन लगाने के बाद तो उससे बढ़िया 100 एफपीएस के आसपास। उसके बाद एलन वेक 2 हमने यहाँ पे ऐड कर लिया लिस्ट में, 1080p अल्ट्रा सेटिंग्स, एक तरफ डीएलएसएस फ्रेम जनरेशन है और आरटी ऑफ है यहाँ पे, एंड रे ट्रेसिंग ऑफ पे मतलब रॉ परफॉर्मेंस में अच्छी परफॉर्मेंस है 40 50 एफपीएस, और फ्रेम जनरेशन लगा के तो बढ़िया ही। लेकिन उसके बाद फिर हमने रे ट्रेसिंग को भी अल्ट्रा कर दिया था क्योंकि भाई ये बहुत डिमांडिंग गेम है। आप देख सकते हो रॉ परफॉर्मेंस में भाई 17 18 एफपीएस पे उतर आया था, लेकिन फ्रेम जनरेशन लगा के वो कवरेज हमारी मिल गई थी। तो मतलब परफॉर्मेंस यहाँ पे कहूंगा लैपटॉप की ओवरऑल 40 60 है, जैसी परफॉर्मेंस देना चाहिए वैसी है। थर्मल्स में कहूंगा डिसेंट साइड है, लेकिन उसके लिए भी आप अंडर वोल्टिंग वगैरह कर सकते हो। ओवरऑल गेमिंग में कोई दिक्कत नहीं आएगी। एंड ये जो 4060 जीपीयू है ये 1440p गेमिंग कैपेबल भी है, तो अगर आपको एक्सटर्नल मॉनिटर वगैरह लगा के 1440p पे गेमिंग करनी हो तो वहां पे भी आप कर पाओगे। एंड छेदों के मामले में भाई साहब लेफ्ट साइड में हमारे को केंसिंगटन लॉक मिल जाएगा, 3.2 जेन 1 टाइप ए पोर्ट मिलता है, बाकी Ports हमारे लेफ्ट साइड में power input port, RJ45 LAN port, HDMI 2.1 का पोर्ट जिसका आउटपुट हमारे को RTX 4060 से मिलता है। और यहाँ पे हमारे को दो टाइप सी पोर्ट मिलता है, जिसमें से एक थंडरबोल्ट 4 पोर्ट है जो हमारे को lenovo loq के अंदर नहीं मिलता। एंड इस थंडरबोल्ट 4 पोर्ट के अंदर थोड़ी सी अपनी कॉम्प्लिकेशंस है, जैसे आप Display आउटपुट ले पाओगे लेकिन इंटेल यूएचडी से आउटपुट मिलता है, डीजीपीयू से नहीं मिलता। फास्ट स्पीड डेटा ट्रांसफर भी हो जाएगा और पावर डिलीवरी का सपोर्ट नहीं है, जबकि थंडरबोल्ट 4 पोर्ट से होता है। इसके केस में क्यों नहीं है भाई साहब? लेकिन जो दूसरा टाइप सी पोर्ट है वो यूएसबी 3.2 जेन 2 वाला है, RTX 4060 से आउटपुट मिलता है, फास्ट स्पीड डेटा ट्रांसफर भी सपोर्ट करता है एंड पावर डिलीवरी को भी सपोर्ट करता है। 90 वॉट के आसपास तक ये पुश मारा था, हमारे पास 180 वॉट का पीडी चार्जर है तो 90 वॉट की पीडीए सपोर्ट करेगा। उससे कम में भी एक बार चला के देखना चल जाते हैं, लेकिन पीक परफॉर्मेंस जो है वो 90 100 की शायद है इसकी। और आखिरी में एक 3.2 जेन 1 टाइप ए पोर्ट मिल जाएगा एंड हेडफोन माइक जैक का कॉम्बो। और मक्स स्विच मिलता है इस लैपटॉप के अंदर, आर्मरी क्रेट के अंदर जीपीयू मोड मिलता है ना, ultimate, standard, eco and optimise, different different modes होते हैं डिफरेंट डिफरेंट परफॉर्मेंस के लिए। मक्स स्विच का मतलब क्या है, आई जीपीयू से डीजीपीयू पे अपनी इंटरनल Display को शिफ्ट करना, जिससे आप बेटर परफॉर्मेंस निकाल पाओ। और आप डीजीपीयू को ऑफ भी कर सकते हो, सिर्फ आईजीपीयू पे लैपटॉप चला सकते हो अगर आपको ज्यादा Battery बैकअप चाहिए।
यही फायदा होता है मक स्विच का, बहुत बार बता चुका हूँ। और इस लैपटॉप में हमारे को फुल साइज का Keyboard मिलता है, वैसा ही Keyboard है जैसा टफ का है, मैं काफी वीडियोस में बता चुका हूँ। डब्ल्यू ए एस डी डिफरेंट सा दिखता है, एरो की थोड़ी छोटी मिलती है, नम पैड इंक्लूडेड है एंड सिंगल जोन आरजीबी वाला ये Keyboard है। आर्मरी क्रेट के अंदर जाके आप डिफरेंट डिफरेंट इफेक्ट्स लगा सकते हो और सिंगल सिंगल कलर चेंज कर सकते हो, मतलब पूरे Keyboard में एक ही बारी में एक ही लाइट जलती है। और ऊपर हमारे को चार डेडिकेटेड कीज भी मिल जाती है, जैसे वॉल्यूम की है, mute, unmute and Armoury Crate की। और अगर Trackpad की बात करते हैं, Trackpad पे टफ के लोगों की ब्रांडिंग है, यहाँ पे मल्टी जेस्चर को सपोर्ट करता है, चलाने में स्मूथ है Trackpad एंड फुली क्लिकेबल वाला है। और भाई फिर आती है Display, 15.6 इंचेस की फुल एचडी Display मिलती है हमारे को, 16 रेशियो 9 वाली Display, यानी कि 1080p Display है, एंटी ग्लेयर आईपीएस पैनल है इसके अंदर, 144 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, डायनामिक रिफ्रेश रेट का सपोर्ट है, 72 एंड 144 में शिफ्ट होती रहती है। और ब्राइटनेस का केस थोड़ा इंटरेस्टिंग है, ब्रांड ने मेंशन करी है 250 निट्स, अब हमने टेस्ट कर दी 290 प्लस निट्स निकल के जा रही थी, यानी कि 300 निट्स वाला पैनल है, अच्छी ब्राइटनेस हमारे को मिलती है। और कलर गैमेट भी यहाँ पे अच्छा मिलता है, 68% एनटीएससी है, 98% एसआरजीबी, 73% Adobe RGB and 74% DCI-P3। तो आप आराम से कलर एक्यूरेसी वाला टास्क आप इस लैपटॉप पे कर पाओगे। फोटो या वीडियो में कलर ग्रेडिंग करनी हो, वीडियोस ओटीटी वगैरह देखते हो तो अच्छे कलर्स आपको मिलेंगे, इवन गेमिंग में भी आपको आनंद मिलेगा। एंड बहुत लोगों के माइंड में डाउट आता है कि ज्यादा एसआरजीबी वाली Display चाहिए क्या गेमिंग के लिए भी? देखो चाहिए नहीं है, इसमें ज्यादा मजा आएगा देखने में, कलर्स अच्छे मिलेंगे, ब्राइटनेस अच्छी मिलेगी, तो डेफिनेटली एक्सपीरियंस अच्छा होगा। स्टिल अगर आपको डिफरेंस जानना है ना 45% एनटीएससी और 100% एसआरजीबी वाले Display में फर्क कितना होता है, आप किसी आसपास के स्टोर पे जाओ, दो लैपटॉप साइड बाय साइड रखो जो तुम्हें पता हो यहाँ इसके अंदर कौन सी Display, और फिर सेम वीडियो चलाओ। अगर तुम्हारे को लगता है कि हाँ तुम्हारे को वर्थ it है और पैसे डालना तो डालो, वरना मत डालो। बढ़िया आइडिया है, कमेंट करके बताओ। और अगर आप इसके Keyboard पे गेमिंग करते हो तो डब्ल्यू एच डी के आसपास 33, 35 तक टेम्परेचर जाते हैं, और स्पेस बार वाला जो एरिया है वो भी 35 तक ही रहता है, और जो मेन चिपसेट एरिया है डेफिनेटली वो तो गर्म हो ही जाता है 40, 41 के आसपास, तो आपको थोड़ी बहुत वार्म साइड फीलिंग आई गेमिंग करते हुए, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है।
और ये इसका Webcam test है और माइक भी लैपटॉप का यूज हो रहा है, कुछ ऐसी क्वालिटी हमारे को मिल जाएगी। And exposure control is good, but 720p वाला Webcam है, अब 2024 में 1080p Webcam आ जाना चाहिए। बाकी ओके है Webcam की क्वालिटी, बाकी आप।
कमेंट में बताओगे। स्पीकर की वॉटेज मेरे को नहीं मिली, बट वही है दो दो वॉट के दो स्पीकर मिलते हैं। टफ के स्पीकर जैसे हैं वैसे ही हैं, मतलब ऐसा कोई इंप्रूवमेंट नहीं है कि आपको ज्यादा साउंड क्वालिटी अच्छी मिलेगी, ज्यादा लाउडनेस मिलेगी, वही डिसेंट लाउडनेस एंड क्लियर वगैरह मिलती है बात। एंड डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट मिलता है, वो अच्छी चीज है। तो अगर आप एक्सटर्नली कोई डिवाइस वगैरह कनेक्ट करते हो, हेडफोन कनेक्ट करते हो विद डॉल्बी एटमॉस सपोर्ट, तो फुल पोटेंशियल लैपटॉप वहां पे दे पाएगा। अपने स्पीकर में इतना इंपैक्ट नहीं आता जितना एक्सटर्नल डिवाइस में आता है। डॉल्बी एटमॉस का फायदा वही है। और भाई टफ का सबसे बेस्ट पार्ट 90 वाट आवर की Battery, यहाँ पे Battery बैकअप अच्छा मिलेगा, 4.5 टू 6 आवर्स का Battery बैकअप निकाल सकते हो अगर आप बिल्कुल बेसिक यूसेज पे ले जाओगे, keyboard backlight off, 50% screen brightness and basic task वगैरह आप कर रहे हो। बाकी डिफरेंट डिफरेंट यूसेज आपका होगा, डिफरेंट डिफरेंट Battery बैकअप निकलेगा। इवन अगर आप आई जीपीयू मोड पे या डीजीपीयू मोड पे चला रहे हो, वहां पे Battery बैकअप का काफी बड़ा रोल होता है, तो आप चाहो तो 6 आवर्स से ऊपर भी बैकअप निकाल सकते हो। It all depends upon you. 90 watt और अच्छा होता है। और हाँ, फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। 240 वॉट का जो अडाप्टर आता है ना, 30 मिनट्स में 50 परसेंट के आसपास तक चार्ज हो जाता है, जो कि एक अच्छी चीज है। एंड बस ये तो होगी लैपटॉप की पूरी बातचीत। अब अगर हम बात करें कंपेटिटिव लैपटॉप से कंपेयर करने की, तो एक लाख के आसपास में हमारे को थर्टीन सिक्स ट्वेंटी एच वाला लॉक मिलता है विद फोर्टी सिक्सटी। मैं कहूंगा उस वाले लॉक को अगर आप साइड हटा दो, क्योंकि वो भी वन लाख फाइव थाउजेंड का है। एक और लॉक लिस्ट हो चुका है जो एक लाख पांच हजार का है, thirteen six fifty H X processor के साथ, जो हमने सेल वाली वीडियो में आपको रिकमेंड भी किया था। वो लैपटॉप सेल में वन लाख फाइव थाउजेंड था, अब वन लाख टेन थाउजेंड हो चुका है। लेकिन अगर आप उस लैपटॉप के सीपीयू को थर्टीन सिक्स ट्वेंटी एच से कंपेयर करोगे ना, तो हमारे को thirty five percent better performance multi core में मिलती है and four percent better performance single core में मिलती है। तो अगर सीपीयू वाइज देखा जाए तो डेफिनेटली वो एक क्लियर विनर है। Battery वाइज हार जाता है, Battery हमारे को टफ के अंदर अच्छी मिल जाती है। उसके अलावा लैपटॉप में ज्यादा कुछ डिफरेंस नहीं है। Forty sixty one one five watt वाला मिलता है, इसमें वन फोर्टी वॉट है, लेकिन आपने गेमिंग में जैसे कि देख लिया वन टेन वॉट से ऊपर फोर्टी सिक्सटी जाता ही नहीं है, तो ऐसी उसके अंदर भी कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे मैं एक चीज कहूंगा, अगर लॉक के साथ आपके दिमाग में थोड़ी बहुत भी पीस ऑफ माइंड आपका छिड़ रहा है ना, तो ये लैपटॉप उसकी रिप्लेसमेंट बन सकता है। लॉक में एमएस ऑफिस मिल जाता है, इसके अंदर थंडरबोल्ट फोर पोर्ट मिल जाता है, तो बहुत सारी चीजें हैं। एंड यस, दोनों मैं कहूंगा साइड बाय साइड अपना आपको फुल टक्कर दे रहे हैं, चॉइस आपकी है, दोनों अच्छे हैं। <laughs> फिर एक टफ आता है वही ट्वेल्व सेवन हंड्रेड एच वाला, फोर्टी सिक्सटी वाला जो लास्ट ईयर करा था, उसको आप टोटली इग्नोर कर सकते हो। जब आपको current generation D D R five RAM सारा कुछ मिल रहा है, तो आप ओल्ड जेन के लिए मत जाना। उसके अलावा एक प्रीडेटर नहीं आ रहा वन लाख टेन थाउजेंड में thirteen seven hundred H X forty fifty, जो काफी पुराना हो चुका है, उसका रेट मेरे हिसाब से वन लाख के आसपास आ जाना चाहिए, तो जाके मैं कहूंगा कि वो भी एक वैल्यू फॉर मनी हो सकता है। उसके अंदर फोर्टी फिफ्टी मिलता है, लेकिन ninety watt hour battery, thirteen seven hundred H X एक काफी पावरफुल प्रोसेसर है, एच एक्स सीरीज वाले प्रोसेसर अलग ही जबरदस्त परफॉर्म करते हैं, तो अगर उसको इसको कंपेयर करते हैं तो वन टेन में तो मैं कहूंगा उसको मत लेना, तो आप ये वाला लैपटॉप ले सकते हो डेफिनेटली। इसके अंदर आपको फोर्टी सिक्सटी मिल रहा है भाई। <laughs> उसके अलावा एक और ऑप्शन है एचपी ओमेन का, ये मैं सोच भी रहा हूँ रिव्यू कर दूं भाई। अगर आपको सिर्फ एचपी के लिए जाना है, एसूस, लेनोवो, किसी और लैपटॉप के लिए जाना, तो Ryzen seven eight four zero H S के साथ फोर्टी सिक्सटी वाला हमारे को लैपटॉप मिलता है भाई। वो पूरा लैपटॉप इसके जैसा ही है, एमएस ऑफिस एक्स्ट्रा मिलेगा उसके अंदर, Battery 83 वाट आवर है, इसमें 90 है, ज्यादा डिफरेंस नहीं आएगा, जीपीयू परफॉर्मेंस सेम मिलेगी, बिल्ड एंड Design थोड़ा सब्जेक्टिव है, ओमेन हमारा थोड़ा ओके साइड है, टफ की बिल्ड क्वालिटी मेरे को ज्यादा पर्सनली बेटर लगती है, बाकी आपके थॉट्स कुछ भी हो सकते हैं। लेकिन सीपीयू वाइज अगर मैं बताऊं ना, तो वो लैपटॉप इतना अच्छा परफॉर्म नहीं करता। Seven eight four zero H S के स्कोर्स अगर आप ऑनलाइन देखोगे तो आपको ज्यादा मिलेंगे, लेकिन अनबॉक्स टेक के चैनल पे सेम लैपटॉप का रिव्यू है ओमेन का, seven eight four zero H S के हमने स्कोर निकाले थे, आप देख सकते हो सिनेमा चार ट्वेंटी थ्री के फिफ्टीन थाउजेंड के आसपास मल्टी कोर स्कोर है, जो इस लैपटॉप के कंपैरिजन में बिल्कुल ठीक है। लेकिन अगर आप सिंगल कोर स्कोर देखोगे ना भाई, फोर्टीन ट्वेंटी मिल रहे हैं, और सिंगल कोर परफॉर्मेंस आपकी गेमिंग में बहुत काम आती है, एंड गेमिंग में definitely Intel is the king. बाकी बेटर Battery बैकअप मिलेगा एएमडी में, क्योंकि एएमडी ज्यादा पावर एफिशिएंट होता है। अभी हमने टफ ए फिफ्टीन करा था ना थोड़े दिन पहले, उसमें भी एएमडी प्रोसेसर था, वो वीडियो देखना, उसके अंदर पूरा रीजन भी समझाया। तो बस ये था इसका पूरा रिव्यू टफ एफ फिफ्टीन का, एंड वन लाख फाइव थाउजेंड में डेफिनेटली कंसिडरेबल लैपटॉप है। और जिसके माइंड में आ रहा था भैया लॉक ले ना ले यार, दिमाग में समझ नहीं आ रहा, फोर्टी सिक्सटी चाहिए वन लाख के आसपास, here is the option for you. बाकी सारी चीजें मैंने आपको बता दी, लिंक है डिस्क्रिप्शन में। पसंद आए वीडियो लाइक मारना, पहली बार सब्सक्राइब, और कोई सजेशन, क्वेरी या फीडबैक कमेंट सेक्शन भरपूर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए bye.
For granted, and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for.